हेलो एवरीवन, आप सभी को हमारे यूट्यूब चैनल TOUCH EXAM में फिर से एक बार स्वागत है। दोस्तों आशा है कि आप सभी लोग अच्छे होंगे और बढ़िया होंगे। दोस्तों आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं आपके सभी लोगों के लिए सेमेस्टर, अ, 2022 से लेकर 2026 के लिए, यानी कि 22 से 26 वाले जितने भी कैंडिडेट हैं जो एग्जामिनेशन सेमेस्टर 2 का दिए थे और उन लोगों का आपको पता होगा रिजल्ट भी आ गया था। बट यहाँ पर बेसिकली प्रॉब्लम हो रखा था, बहुत लोग यहाँ पर प्रमोट हो गए थे और बहुत लोग ऐसे भी थे जो एग्जामिनेशन में बेसिकली फेल हो गए थे। ठीक है, इसका रेशियो देखा जाए तो हर साल के मुकाबले इस साल बहुत ज़्यादा था और बेसिकली ये सारा यूनिवर्सिटी में देखा गया था। जैसे कि हम बात करते हैं BBMKU Dhanbad, जो कि धनबाद में यूनिवर्सिटी है, उसके बाद आपका VBU Hazaribagh. ठीक है, बेसिकली हम यहाँ पर दो यूनिवर्सिटी को लेकर चलते हैं। यहाँ पर अगर देखा जाए तो लगभग इन लोग दोनों का पैटर्न और सारा एग्जामिनेशन लेने का प्रोसीड्यूर सेम है। BBMKU Dhanbad और VBU आपस में लगभग ये लोग सेम थे, कुछ साल पहले ही यहाँ पर अलग हुए हैं यूनिवर्सिटी बड़ा होने के कारण। और बेसिकली अगर हम बात करते हैं तो यहाँ पर आपका एग्जामिनेशन पैटर्न भी बिल्कुल सेम है। न्यू एजुकेशन पॉलिसी यानी कि NEP 2020 को दोनों को ही फॉलो कर रहे हैं और दोनों को यहाँ पर लागू भी कर दिए हैं 2022 के सेशन से। बेसिकली यहाँ पर मैं बता दूँ स्टूडेंट, यहाँ पर आप लोग का सेमेस्टर 2 का एग्जामिनेशन जो था वो कम्प्लीटली हो चुका था, आप लोग का रिजल्ट भी आ चुका था। बट यहाँ पर हम बात करेंगे not promoted to semester 3, ठीक है, not promoted to semester 3 वाला जो स्टूडेंट है, यहाँ पर बात करें तो लगभग BBMKU में 38% स्टूडेंट ऐसे हैं जो सेमेस्टर 3 में प्रमोट नहीं किए गए हैं, यानी कि वो एक तरह से बोल सकते हैं फेल कर गए हैं। बेसिकली इसी को लेकर यहाँ पर BBMKU Dhanbad की तरफ से एक नोटिस निकाला गया है। उसके बाद हम बात करेंगे कि ये रेफरेंस में आपका विनोबा भावे यूनिवर्सिटी क्या कर सकती है आप लोगों के लिए। चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो में और कंप्लीटली यहाँ पर देखते हैं। दोस्तों आप सबसे पहले ये रिजल्ट देख लीजिए, आप लोगों को पता होगा ये आपका सेमेस्टर 2 का रिजल्ट है। आप यहाँ पर साफ-साफ देख सकते हैं result of FYUGP semester 2 session 22 से 26 अगस्त मंथ में हुआ था BBMKU और, अ, विनोबा भावे यूनिवर्सिटी हजारीबाग का। ये आपका रिजल्ट संत कोलंबस कॉलेज हजारीबाग का है। यहाँ पर बेसिकली आप देखो सारे कैंडिडेट पास हैं। नीचे आप जैसे ही आओगे दोस्तों, ठीक है, तो यहाँ पर प्रमोटेड वाला सेक्शन है, क्लियर है। यहाँ पर देखिए ये आपका प्रमोटेड वाला सेक्शन है। उसके नीचे आप जैसे ही आओगे तो इस बार एक नया कॉलम बनाया गया था not promoted to semester 3, ठीक है। बेसिकली हम यहाँ पर ये स्टूडेंट का बात कर रहे हैं not promoted to semester 3 का, ठीक है। तो यहाँ पर देखोगे तो काफ़ी संख्या में स्टूडेंट यहाँ पर मिलेंगे जो प्रमोट नहीं किए, वो हर सब्जेक्ट्स में या फिर हर कॉलेज में आपको बेसिकली ये दिखेगा कि हर कॉलेज में यहाँ पर, अ, स्टूडेंट फेल किए हैं इस बार बहुत अधिक मात्रा में। दोस्तों इसी को देखते हुए यहाँ पर जब देखा गया कि रिजल्ट में काफ़ी यहाँ पर, अ, फेलियर है, स्टूडेंट बहुत ज़्यादा फेल भी किए हैं इस बार, तो यहाँ पर बेसिकली यहाँ पर आपको मैं बता दूँ ABVP की तरफ से यानी कि अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद की तरफ से यहाँ पर, अ, BBMKU, मैं आपको बता दे रहा हूँ विनोद बिहारी महतो कोलयांचल यूनिवर्सिटी धनबाद की बात कर रहा हूँ। यहाँ पर आपका बेसिकली क्या हुआ, स्टूडेंट लोग गए और वहाँ पर जो रजिस्ट्रार थे, कुलपति थे, यानी कि जो यूनिवर्सिटी के मेन आदमी थे, उनसे यहाँ पर मुलाकात किया गया और यहाँ पर बताया गया कि क्या-क्या प्रॉब्लम बेसिकली रहा है। आप यहाँ पर देख सकते हैं अलग-अलग पेपर में भी यहाँ पर कवर किया गया है। स्नातक सेमेस्टर 2 अर्थशास्त्र में 35 में 35 से अधिक विद्यार्थी को मिला शून्य अंक, ठीक है। इसके बाद आप यहाँ पर देखोगे तो देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है यूजी सेमेस्टर टू के सैकड़ों विद्यार्थियों होंगे प्रमोट। क्लियर, एबीवीपी के विरोध के बाद नॉट प्रमोटेड को प्रमोट करने का वीवी की ओर से मिला आश्वासन, ठीक है। और भी यहाँ पर देखेंगे तो यहाँ पर आप देखिए आपका लिखा हुआ है सेमेस्टर दो में फेल छात्रों को सेमेस्टर थ्री में किया गया प्रमोट, ठीक है। तो यहाँ पर बेसिकली देखिए अलग अलग न्यूज़ की तरफ से ये भी यहाँ पर आपका कवर किया गया था। बट बेसिकली जो नोटिस निकल कर आया है BVMKU की तरफ से, विनोद बिहारी महतो कल्याण यूनिवर्सिटी की तरफ से, वो क्या निकल कर आया मैं आपको वो दिखा रहा हूँ, उसी से आपको सारा चीज़ समझ में आ जाएगा। दोस्तों मैं आपको वीडियो के पहले ही बताया हूं कि देखिए विनोद बिहारी महतो कोलंची यूनिवर्सिटी और वीबीयू हजारीबाग यानी कि विनोबा भावे यूनिवर्सिटी हजारीबाग, ठीक है, दोनों का पैटर्न, एग्जामिनेशन लेने का पैटर्न और प्रोसेस और एग्जामिनेशन का सिलेबस लगभग दोनों का सेम है, ठीक है। क्राइटेरिया भी सेम है पास और फेल होने का, यानी कि जो भी क्राइटेरिया है वो दोनों के लिए सेम है। न्यू एजुकेशन पॉलिसी को दोनों को ही फॉलो कर रहे हैं। That means अगर एक यूनिवर्सिटी, मेरे हिसाब से अगर एक यूनिवर्सिटी इस आ, मतलब आपको प्रमोट या फिर पास कर रहे हैं नेक्स्ट सेमेस्टर में, तो हो सकता है कि विनोबा भावे यूनिवर्सिटी हजारीबाग के तरफ से भी आपको प्रमोट या पास किया जा सकता है। दोस्तों क्या अपडेट है जो यहाँ पर अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद की तरफ से आपका जो विरोध प्रदर्शन किया गया था उसके बाद यहाँ पर माननीय कुलपति अध्यक्ष की तरफ से क्या आपका अपडेट निकल कर आया था वो मैं आपको बता रहा हूँ, ठीक है। यहाँ पर आप देखो विनोद बिहारी महतो कल्याण यूनिवर्सिटी का यहाँ पर रेफरेंस नंबर है, डेट आप देखोगे तो आठ जनवरी दो हज़ार चौबीस का है, ठीक है। यहाँ पर देखिए लिखा हुआ है साफ साफ, आज दिनांक आठ एक चौबीस को माननीय कुलपति के अध्यक्षता के में आकस्मिक बैठक यूजी सेमेस्टर टू, ध्यान से सुनिएगा, F Y U G P बाईस छब्बीस के परीक्षार्थियों को लेकर हुई, ठीक है, जिनमें निम्नलिखित सदस्य उपस्थित हुए। क्लियर है। यहाँ पर कौन-कौन उपस्थित थे, तो यहाँ पर यूनिवर्सिटी के जो मेन मेन आपका आदमी है वो है ऑनरेबल वाइस चांसलर है, D S W B B M Q registrar है, एन ए पी कोऑर्डिनेटर है, कौन और काउंसलर ऑफ एग्जामिनेशन, ठीक है। तो यहाँ पर इनके अध्यक्षता में यहाँ पर फैसला लिया गया है। क्या फैसला लिया गया, किनको प्रमोट किया गया, किनको पास किया गया, मैं आपको यहाँ पर बता दे रहा हूँ। देखिए यहाँ पर साफ साफ लिखा हुआ है यूजी सेमेस्टर टू में परीक्षार्थी परीक्षाफल चौबीस ग्यारह तेईस को जारी किया गया था, जिनमें कई परीक्षार्थी अनुत्तीर्ण रहे। लगभग अड़तीस परसेंट परीक्षार्थियों को सेमेस्टर थ्री में प्रमोशन नहीं मिल सका, इस कारण अनुत्तीर्ण परीक्षार्थियों में असंतोष उत्पन्न हुआ। क्लियर है। यहाँ पर साफ साफ ये अपने नोटिस में भी बोल रहे हैं कि अड़तीस परसेंट यहाँ पर स्टूडेंट, जो लगभग आपका सात से आठ हज़ार के आसपास स्टूडेंट जो हैं वो यानी कि फेल कर गए हैं दोस्तों, ठीक है, यानी कि प्रमोट ही नहीं किए गए हैं, यानी कि सेमेस्टर थ्री का एग्जामिनेशन फॉर्म या फिर एडमिशन ले ही नहीं सकते हैं, ठीक है। तो अब इनके हित में क्या फैसला लिया गया है, छात्र हित को ध्यान में रखते हुए बैठक में सर्व सर्वसम्मति से निम्नलिखित निर्णय लिया गया है। क्या आपका निर्णय किया गया है, तो देखिए फर्स्ट में आपका जो है वो बताया जा रहा है कि F Y U G P दो हज़ार बीस रेगुलेशन के तहत सेमेस्टर थ्री में सेमेस्टर सेमेस्टर टू से सेमेस्टर थ्री प्रमोशन के लिए परीक्षार्थियों को सेमेस्टर वन और सेमेस्टर टू में के बारह विषयों में से नौ विषयों में उत्तीर्ण करना अनिवार्य है, ठीक है। यानी कि जो न्यू एजुकेशन पॉलिसी का रेगुलेशन के अकॉर्डिंग आपको पता होगा एक सेमेस्टर में आपका छः सब्जेक्ट्स होता है, तो दो सब्जेक्ट दो सेमेस्टर में आपका टोटल बारह सब्जेक्ट्स हो गए दोस्तों। तो बारह सब्जेक्ट में से आपको सेमेस्टर वन और टू में कम से कम नौ सब्जेक्ट में आपको पास होना अनिवार्य है, तभी आप यहाँ पर एक तरह से सेमेस्टर थ्री में प्रमोट या फिर पास किए जाएंगे। सेमेस्टर थ्री के लिए आप एलिजिबल है, ठीक है। तो यहाँ पर जो नोटिस है वो आपका एनईपी की तरफ से ये आपका कहता है कि बारह विषयों में से नौ विषयों में आपको उत्तीर्ण होना अनिवार्य है, ठीक है। बट यहाँ पर देखा गया कि बहुत लोग यहाँ पर लगभग फेल कर गए थे। तो अब आपके छात्र छात्र हित में क्या फैसला लिया गया है, छात्र हित को ध्यान में रखते हुए प्रमोशन क्राइटेरिया में रिलैक्सेशन दिया गया है, देकर semester one two and semester two के कुल बारह विषयों में से सात विषयों में उत्तीर्ण परीक्षार्थियों के सेमेस्टर थ्री में प्रमोशन कर दिया जाएगा। ओनली प्रमोशन किया जाएगा, मैं ध्यान से सुन लीजिएगा, बहुत लोग सोचेंगे पास कर दिया जाएगा, तो दोस्तों प्रमोशन किया जा रहा है, यानी कि आपको मे भी हो सकता है कि सेमेस्टर टू का जो पेपर है, यानी कि जिनमें आप फेल हुए दोस्तों, वो आपको पास बाद में एग्जाम फॉर्म जब आप भरोगे बैक सेशन के साथ तो आपको क्लियर करना होगा, ठीक है। एक बात का ध्यान रखना है। तो वही बात बोला जा रहा है कि बारह विषयों में से आप अगर सात विषयों में भी अगर आप पास कर गए हैं दोस्तों, तब आपको सेमेस्टर थ्री के लिए प्रमोट कर दिया जाएगा, यानी कि सेमेस्टर थ्री में आप एडमिशन और एग्जाम फॉर्म भी ले सकते हैं, यानी कि आपका एक साल बर्बाद होने से बच सकता है। बट सिर्फ वही लोग को किया जाएगा दोस्तों जो बारह विषयों में से सात विषयों में पास कर गए हैं। अगर सात विषय से कम यानी कि छः और पाँच विषय में पास किए होंगे तो बेसिक सा बात है आपको प्रमोट में भी नहीं किया जा सकता है, ठीक है। तो ये आप देख लीजिएगा, आपका जब सेमेस्टर वन का रिजल्ट तो निकल गया होगा, सेमेस्टर टू का जो आपका रिजल्ट आएगा जहाँ पे मार्क्स लिखा होगा आप वहाँ से देख सकते हैं, क्लियर है। उसके बाद हो सकता है कि रिवाइज रिजल्ट भी आपको पब्लिश कर दिया जाएगा ऑफिशियल वेबसाइट पे कि कौन-कौन स्टूडेंट पास है या फिर प्रमोट है, क्लियर है। अब देखिए टू सेकंड नंबर नोटिस काफ़ी इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा आप लोग को रिलैक्सेशन तो दिया गया है कि आप प्रमोट कर जाएंगे सात विषय में अगर पास करेंगे बारह में से तो। अब इसके अलावा एक चीज़ और क्राइटेरिया रखा गया आपके लिए, क्या वो मैं बता दे रहा हूँ। इसके अलावा सेमेस्टर फाइव में promote F Y U G P बाईस से छब्बीस के लिए सभी परीक्षार्थियों क्रम संख्या एक को आ, की मौजूदा मौजूदा प्रमोशन क्राइटेरिया को पूर्ण करना होगा, ठीक है। मौजूदा क्राइटेरिया क्या कहता है कि सेमेस्टर वन से लेकर सेमेस्टर फोर तक, ठीक है, आपका टोटल चौबीस विषय होगा, एक सेमेस्टर में छः विषय है, तो छः अगर हम बात करते हैं चार आपका चार सेमेस्टर में दोस्तों, तो आपका सिक्स इंटू फोर आपका हो जाता है चौबीस विषय, यानी कि टोटल चौबीस विषय आपका होगा।
जिसमें कि 24 में से आपको 18 विषय में उत्तीर्ण करना होगा, तभी आप सेमेस्टर फाइव का एग्जामिनेशन फॉर्म यानी कि सेमेस्टर फाइव में प्रमोट किए जाएंगे, ठीक है। रिलैक्सेशन आपको ज़रूर दिया गया है, बट बार बार आपको रिलैक्सेशन में भी नहीं दिया जा सकता है, क्योंकि देखिए यहाँ पर आप लोग को थोड़ा मेहनत करना पड़ेगा, ठीक है, क्योंकि एग्जामिनेशन पैटर्न काफ़ी चेंज हो गया है। आप लोग मेहनत नहीं करोगे तो पास होने में थोड़ा कठिनाई हो सकता है, ठीक है। तो आपको ध्यान रखना है, अभी के लिए बारह विषय में से लेकर सात विषय में जो पास कर गए हैं उन सभी लोगों को प्रमोट कर दिया गया है बीबीएम की तरफ से। और अगर हम बात करते हैं आगे आपका क्या होगा, तो सेमेस्टर फोर में आप भी कोई दिक्कत नहीं, सेमेस्टर फोर तक आपको चौबीस विषय में से आप लोगों को अट्ठारह विषय में आपको पास हो जाना है, तभी आप यहाँ पर सेमेस्टर फाइव का एग्जाम फॉर्म भर पाओगे, ठीक है। आप यहाँ पर देख सकते हैं ये आठ एक दो हज़ार चौबीस की तरफ से नोटिफिकेशन निकाला गया था डिपार्टमेंट ऑफ यूनिवर्सिटी की तरफ से। तो मैं आपको बता रहा हूँ, अब यहाँ पर विनोद बिहारी महतो कोयलांचल यूनिवर्सिटी की तरफ से नोटिस जारी कर दिया गया है। अब अगर हम बात करते हैं वीबीयू हजारीबाग के लिए, तो दोस्तों इनका भी यहाँ पर देखिए बीबीएम के एग्जामिनेशन पहले लिया था, ठीक है, विनोद बिहारी महतो कोयलांचल यूनिवर्सिटी, इसलिए यहाँ पर आ, इनके तरफ से नोटिस भी पहले निकाला गया। बिल्कुल आप वेट करिए, वीबीयू हजारीबाग की तरफ से भी कंप्लीट नोटिस आ जाएगा, ये मेरा आशा है। बट ये फिक्स नहीं कहा जा सकता है कि ये वो किए हैं तो ये भी यूनिवर्सिटी सेम करेंगे, ठीक है। बट देखने की चीज़ है, चलिए हम लोग देखते हैं आगे क्या होता है। बट ये स्टूडेंट हित में ही होना चाहिए ताकि स्टूडेंट को भी थोड़ा रिलैक्सेशन मिले और वो भी यहाँ पर प्रमोट कर सके। आशा है दोस्तों वीडियो में सारी चीज़ें आपको समझ में आ गया होगा। वीडियो अगर अच्छा लगा होगा तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए तो प्लीज़ आप सब्सक्राइब करें ताकि रेगुलर और भी अपडेट आपको मिलते रहे। Thanks for watching, have a nice day.